सबेरे में लमसम छे बज़े के बाद महला में हला हुआ कि रेलवे लाइन के किनारे एक नवजात वच्चे को फेक दिया गया है तो हम लोग देखने के लिए आये यहां पर तो यहां पर आकर के एकदम निंद निये कारी लगा एक नवजात वच्चे को फेक दिया गया था इंसानियत को शंसार करने वाली घटना आई सामने रेलेवेर ट्रैक के गिनारे मिला नवजाद का शब इंसानियत को शंसार करने वाली एक घटना दर्भंगा में एहले सुबाद देखने को मिली है जहां रेलवेर ट्रैक के बगल में छाडियों के बीच नवजाद शिसु का शब मिला है। रेलवेर ट्रैक पास मिले नवजाद शिसु के शब पर कपड़ा तक मिली था। जिस किसी ने भी इस मंसर को देखा वह अहद पर भिर रहे गया। इस दोरान लोगों ने इस घटना के सुचना पुलिस को दी। वही सुचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुचकर शब को कब्स मिले कर मामले की जांच में जुट गई है। गलाण के संबन में बदाय जय रहा है कि गुर्वार के अहल सुचना ज्यूपूप, गुंब्टे के लुड तीन मल्ला एक काट्रून लेकर रेलवेर ट्रैक की किनारे जारे बें और गुस्दूरी के बाद कार्टून को रेलवेर ट्रैक के किनारे फेकर चलिए जिसके गुज़ेर के बाद उधर से गुज़र रहे लोगों ने देखा कि कार्टून के अंदर एक नवज़ाद शिसू का शाबब परा हुआ है जिसके बाद या खबर पुड़े इलाके में आग की तरफ पहर देगी वही अस्थानी में जिज़र चौज़री ने कहा कि सुबल में अचानक शौर मज़ा की काटूं में एक नवज़ाद शिसू के लाश परा है शौर सुद्धे ही मैं भी मौके पर पहुँचा और देखते ही देखती वहाँ लोगों की भीर चमा होगे शिसू के सब किस्तिती देखकर पर्टीत होता है कि उसका कुछ ही घुबले पहले ही जन हुआ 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 था वह इन्हों ने कहा कि इस शर्णान के दुखना को जाम देने वालों ने थैवानियत का परिंचे दिया है सबेरे में लमसम 6 बज़े के बाद महला में हला हुआ कि रेलवे लाइन के किनारे एक नवजात वच्चे को फेक दिया गया है उस नवजात वच्चे को यहाँ फेक करके चली गई है चाह किसी कारण से हो अबयत संबंद के कारण वो बच्चा हुआ हो या जिस कारण से भी वो बच्चा हुआ हो लेकिन ये निंदनीय कार हुआ है और समाजिक पतन हुआ है इसे